तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Aamtech solution. तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको एक LED bulb कैसे बनता है। तो बारी बारी से मैं बता देता हूं, सबका इंट्रोडक्शन दे देता हूं। आप एक बार हाउसिंग दिखाइए, ये हमारा हाउसिंग है। उसके बाद ड्राइवर दिखाइए, ये ड्राइवर है, ड्राइवर में बैक साइड इसका दिखाइए। अभी ये देखिए ड्राइवर हमारा एक IC वाला है और इसको हम ऑटो का ड्राइवर बोलेंगे। HPF में ऑटो का ड्राइवर हमारा है। उसके बाद B22 cap है हमारा। तो अभी आप इसको सेट करके दिखाइए। अभी देखिए ड्राइवर हमारा सेट हो गया। उसके बाद हम B22 cap लगाएंगे। अभी हमारा B22 cap हमारा हो गया है। अभी इधर हमारा पूरा ये स्टॉक बन के रेडी हो चुका है, उधर भी हमारा बन के रेडी हो गया है। और यहाँ पर हमारा B22 cap लग चुका है। दो बल्ब हमारा रेडी हो गया है, दूसरे में लग रहा है। तभी हमारा ड्राइवर हाउसिंग में फिक्स हो चुका है। अब हम इसको दिखाएंगे इसमें टिक्की कैसे लगता है। अभी जब भी आपका ड्राइवर लग जाए तो ये ऊपर का वायर ये हमारा बहुत बड़ा रहता है, इसको हम कट कर लेंगे। अच्छे से साइज मिला के इसको कट करेंगे। अब इसके बाद का हमारा काम रहता है इसमें टिक्की लगाना। तो चलिए हम टिक्की लगा के उसके दिखा देते हैं। तो अभी देखिए हम टिक्की लगाने जा रहे हैं। ये बराबर से इसको बैठा के और उसके बाद ऊपर से फोर्स लगाएंगे इसमें। अभी देखिए मैं आपको दिखाऊंगा ये टिक्की कितना शानदार आता है। अभी देख लीजिए पूरा बराबर से हुआ है। और ये अगर हमारा ये मशीन जो है अच्छे से फिक्स रहना चाहिए इसमें। तो अभी देखिए हमारा इसमें हम प्लाई में इसको सेट करके रख दिए हैं। अगर ये हिलेगा तो हमारा टिक्की बराबर नहीं बैठेगा, इसके लिए इसको फिक्स करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ये हमारा टिक्की लग चुका है। अभी टिक्की लगाने के बाद हम इसको B22 cap जो हमारा होता है उसका, उसमें हम सोल्डिंग करेंगे। इसको भी आपको बहुत फिनिश करना है। अभी हमको दिखाएंगे कितना फिनिश हो रहा है ये हमारा। अभी देखिए इसका फिनिशिंग कितना अच्छा है।
अभी B22 cap में हमारा सोल्डरिंग हो चुका है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि हमारे वीडियो में ये पूरा चारों बल्ब का हो चुका है सोल्डरिंग। तो इसके बाद हम MCPCB लगाएंगे। ये हमारा जो बॉक्स है 7 वाट का है, इसमें पूरा 7 वाट का MCPCB रखा हुआ है। तो अभी देखिए हम इसमें हीट सिंक पेस्ट लगाएंगे। हीट सिंक पेस्ट इसलिए लगाते हैं क्योंकि ये बहुत अधिक हीट ना हो। इसको अच्छी तरीके से लगा लेंगे। ये हीट सिंक पेस्ट वाला हमारा पूरा डब्बा ये 1 kg का है। और इसके कंपनी की बात करें तो इधर डीटेक कंपनी है। अभी देखिए ये हमारा PCB उसके टिक्की के ऊपर लग रहा है। ये हमारा PC लग गया। इसके बाद हम स्क्रू ड्राइवर से इसको स्क्रू टाइट कर देंगे। तो अभी देख रहे हैं आप हमारा स्क्रू ड्राइवर मशीन रखा हुआ। अब इस मशीन की सहायता से हम स्क्रू लगा लेंगे, क्योंकि अगर मशीन से नहीं लगाएंगे, अगर हाथ से हम इसको टाइट करने जाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। और मशीन की मदद से बहुत जल्दी जल्दी इसका स्क्रू हम लगा लेते हैं। तो अभी हमारा सभी बल्ब में हमारा स्क्रू लग चुका है। अब PCB में सोल्डरिंग के लिए जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये हमारा PCB में सोल्डरिंग के लिए आ चुका है। तो ये आगे का वायर थोड़ा बड़ा होता है, इसके लिए थोड़ा इसको काट लेंगे। और जहाँ तक हो सके ये PCB का सोल्डरिंग आप लोग ये 25 वाट के सोल्डरिंग आयरन से करने की कोशिश करें, क्योंकि 60 वाट से करेंगे तो उसमें वायर जलने का डर रहता है, तो वायर जल जाता है उसमें।
गलत है।
तो अभी देखिए कितना शानदार तरीके से सोल्डरिंग हो रहा है। सबसे सेंसिटिव चीज़ यही है कि इसमें सोल्डरिंग हम PCB में कैसे लगाएं, क्योंकि इसके ये जो बल्ब इधर दिख रहा है, अगर हल्का सा भी सोल्डरिंग इस पर लगा तो ये बल्ब हमारा ख़राब हो जाता है, मतलब पूरा PCB ख़राब हो जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। अगर 60 वाट के सोल्डरिंग से कर रहे हैं तो बहुत जल्दी ही इसमें काम करना रहता है।
अब इसको हम एक बार टेस्ट कर लेंगे। इधर हमारा बोर्ड रखा हुआ है, तो देखिए बिल्कुल जल रहा है, यानी हमारा ऐसा ही है। टेस्ट करके हम इसको आगे के लिए भेजेंगे पंचिंग के लिए, क्योंकि अगर बिना टेस्ट का पंच हो जाएगा तो ये प्रॉब्लम हो जाता है फिर खोलने में। तो अभी देखिए हमारा दूसरे बल्ब में भी सोल्डरिंग हो रहा है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इसमें पीसीबी में हम लोग सोल्डरिंग कर रहे हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारा बल्ब आ चुका है। अब इसका पंचिंग होगा, तो पंचिंग मशीन भी हम एक अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि हिले ना। चलिए एक बार इसको पंचिंग एक बार करके दिखा दीजिए। तो एक बार पंचिंग हमारा देख लीजिए कैसा है, कितना शानदार हुआ है। अगर पंचिंग मशीन हमारे ये ढीला रहा तो फिर पंचिंग अच्छे से नहीं होगा। B22 cap और हाउसिंग के बीच में गैप आ जाएगा, फिर वो रिजेक्ट माल हो जाएगा। फाइनली हमारा पंचिंग भी हो चुका है, इसका टेस्टिंग भी हो चुका है। अब इसमें हम डिफ्यूज़र लगाएंगे। तो अभी देख रहे हैं ये हमारा डिफ्यूज़र निकल चुका है। इसको हम हल्का साफ कर लेंगे किसी कॉटन कपड़े से, ताकि इसका शाइनिंग थोड़ा बना रहे, अच्छा रहे। अभी हमारा क्लीन हो चुका है। अभी ये हमारा डिफ्यूज़र लग रहा है। अभी डिफ्यूज़र लगने के बाद देखिए इसका लुक कैसे रहता है। अभी देखिए ये बल्ब हमारा रेडी हो चुका है, इसमें डिफ्यूज़र भी लग गया है। अभी देखिए इसका लुक कितना अच्छा है और कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है। एक अच्छी कंपनी की तरह ये भी हमारा दिख रहा है। हमारा ब्रांड जो है ये अल्फ्रेड लाइटिंग सोल्यूशन के नाम से हमारी कंपनी है और अल्फ्रेड LED नाम से हमारा बल्ब है। ये हमारा ऊपर का लोगो दिख रहा है। चलिए इसका पैकेजिंग बॉक्स एक बार हम आपको बना के दिखा देते हैं। ये हमारे पैकेजिंग बॉक्स है जो हमारे खुद के ब्रांड के नाम से है। अभी पैकेजिंग बॉक्स भी हमारा बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए दोस्तों एक बार आपको हम पैकेजिंग बॉक्स अपना दिखा देते हैं। ये हमारा 7 वाट में है। अभी देखिए इधर अल्फ्रेड LED लिखा है और उसके बाद हमारे ये कंपनी का नाम लिख के आ रहा है अल्फ्रेड लाइटिंग सोल्यूशन से। अब देखिए इसमें अल्फ्रेड लाइटिंग सोल्यूशन और हमारा एड्रेस है।
और ये इधर हमारा पूरा भी बन के रेडी है, तो इसका पंचिंग बाकी है। तो ये तो आज तो शाम हो गया, फिर कल हम लोग काम स्टार्ट अपना इसका करेंगे। और बहुत से दोस्त हमारे कमेंट कर रहे थे कि एक फुल वीडियो बनाइए, आप कैसे बना, तो मैंने फुल वीडियो बनाया है उनके लिए जो लोग देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं। तो पूरा सेटअप मैंने बता दिया उनको कैसे कैसे होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।